Good morning students, last class में हमने personality के बारे में detail में बढ़ाता personality क्या होती है, उसके types कौन कौन से होते हैं और personality का measurement हम किन किन method से कर सकते हैं आपके जो भी competition exam होते हैं, उसमें psychology से related जो question आते हैं उसमें personality के कुछ questions जरूर होते हैं इसलिए मैं इस से related आपके 35 MCQ लेके आई हूँ आप इन questions को ध्यानपूर्वक पढ़िए, सुनिए और इसका अंसर आप खुद दीजिए, साथ के साथ मैं आपको अंसर बता दी जाएगू First question है, व्यक्तेतु शब्द की उत्पती किस शब्द से हुई है? Person, Persona, Persona, Personality यहाँ पर जो B और C option है, इसमें spelling में थोड़ा सा ही difference है, लेकिन इसका सही उत्तार है C, Persona Second question है, व्यक्तेतु वही है जो हम करते हैं यह कतन किसका है? Man, Boring, Watson या Warren इसका सही उत्तार है C, Watson यह Watson नहीं का है कि व्यक्तेतु वही है जो हम करते हैं Third question, व्यक्तेतु एक गतिशील संगठन है यह कतन है, Watson, Alport, Man या Thondoy इसका सही उत्तार है B, Alport Alport ने व्यक्तेतु की परिवाशा में का है व्यक्तेतु एक गतिशील संगठन है या कत्यात्मक संगठन है Fourth question है, निम में से कौन से प्रकार Sheldon के व्यक्तेतु अनुसार नहीं है Endomorphie, Misomorphie, Ectomorphie या Estomorphie जब हम Sheldon का हमने व्यक्तेतु पढ़ा था तो उसने तीन प्रकार बताये थे Endomorphie, Ectomorphie और Misomorphie Ectomorphie, Sheldon के अनुसार, व्यक्तेतु का प्रकार नहीं है Fifth question, Kretschmer ने शारिरक सरचना के आधार पर व्यक्तेतु के कित्ते प्रकार बता है A है 4, B 5, C 6 और D 8 इसका सही उत्तर है A, 4 Kretschmer ने शारिरक सरचना के आधार पर व्यक्तेतु के चार प्रकार बताये है next question इसका सही उत्तर है C, तीन, युग ने व्यक्तितु के तीन प्रकार बताए हैं, नेक्स्ट, युग ने व्यक्तितु के कौन-कौन से प्रकार बताए हैं, अंतरमुखी, बहिरमुखी, उभहमुखी या सभी, इसका सही उत्तर है D, सभी, क्योंकि युग ने तीन प्रकार बता इसका सही उत्तर है ए अंतर मुखी व्यक्ति क्योंकि एकांथ प्रिय होते हैं हसी मजाग करने वाले और सामाजिक बहिर मुखी के अंतर गताते हैं इसलिए सही उप्षन है इसका सही उत्तर है ए तेन्थ कुशन भारतिय द्रश्टि कौन के अनुसार व्यक्तितु के किते प्रकार होते हैं तीन चार पांच यच्छे इसका सही उत्तर है ए तीन भारतिय द्रश्टि कौन के अनुसार व्यक्तितु के तीन प्रकार बताए गए हैं 11. भारतिय द्रश्टिकॉन में इन में से कौन सा शामिल नहीं है? सतोगुणी, तमोगुणी, रजोगुणी या समाजगुणी? इसका चाही उत्तर है समाजगुणी D. क्योंकि सतोगुणी, रजोगुणी और तमोगुणी ये व्यक्तित के प्रकार भारतिय द्रश्टिकॉन के अनुसार बताए गए हैं 12th question आत्म केंध्रित व्यक्ति का व्यक्तित होता है बहिर मुखी अंतर मुखी अभै मुखी और उत्तम इसका सई अंसर है B अंतर मुखी व्यक्तित का विकास निर्भर करता है वंच्छानु क्रम पर वाता वरन शारीरिक स्वास्त पर या उप्योग सभी पर इसका अंसर है डी उप्योग सभी पर क्योंकि व्यक्तित का विकास या व्यक्तित के कारत में हमने देखा था व्यक्तित का विकास वंशानुक्रम बातावन शारिरिक स्वास्त सभी पर निर्भर करता है फोटिंथ कुशन व्यक्तित मापन की एप्रक्षिपन विधी निम्न में से है व्यक्तिनिष्ट विधियां वस्तुनिष्ट विधियां एव बी दौनों और दौनों में से कोई नहीं इसका सही उत्तर है C, A, B, दौनों व्यक्तिनिस्ट विदियां और वस्तुनिस्ट विदियां दौनों ऐ प्रक्षिपन विदियों के अंतर गताती हैं फिप्टिंथ, शील गुणों को मापने के लिए प्रिश्णावली का निर्मान किया था इसका सही उत्तर है C, कई बार इसमें कई चके आपके अगर आलपोर्ट दे रखा हो तो आलपोर्ट ने भी शील कुणों का मापने के लिए प्रिश्णावली का निर्मान किया था इसलिए इसका कैटल और आलपोर्ट दोनों सही उत्तर होंगे Q16, अचेतन मन का अध्यन किस विधी में किया जाता है? प्रक्षिपी विदी दौनो या इन में से कोई नहीं इसका सयुत्तर है बी प्रक्षिपी विदी जिसको हम प्रक्षिपन विदी भी कहते हैं उसके अंतरगत ए चेतनमन का अध्यन किया जाता है सेवेंटिंथ पेपर पैंसिल परिक्षन किसे कहते हैं शारिरिक परिक्षन को प्रशनावली को शाक्षातकार को या आत्मकथाविदी को इसका सही उत्तर बी प्रश्णावली को पेपर पैंसिल परिक्षन कहते हैं क्योंकि इसमें पेपर पैंसिल की आवश्चक्ता होती है सही उत्तर देने के लिए इसलिए इसको कागत कलम परिक्षन या पेपर पैंसिल परिक्षन के नाम से भी जाना जाता है 18. सिग्मन प्रायर्ड ने मन की तीन दशाएं बताई है उन में से अचेतन मन होता है A. जागरत अवस्ता B. भूल जाना C. दमित इच्छाएं वा कटू अनुभाव D. उप्योग सभी इसका सही उतर है C. दमित इच्छाएं वा कटू अनुभाव अचेतन मन के अंतरगत आती है जागरत अवस्ता अचेतन मन में आती है और भूल जाना अर्दचेतन में आता है किशोर अवस्ता में बालक अधिकांश्ते अपने ही रूप पर मोहित हो जाता है ट्रायर्ड ने इस भावना को क्या कहा है A. मूल प्रवर्ती B. नर्शिस्त C. अर्जितप्रवर्ती या D. इन में से कोई नहीं इसका सायूत तरभ ब नर्शिस्त काहा है प्रायर्ड ने कि ब्रक्ती अपने आपको भी पर मोहित होता है अपने आपको देखके खुश होता है इसलिए इसका सायूत तरभ ब 20. प्रक्षिपी विद्यों से मापन किया जाता है चेतन मन का, एचेतन मन का, अर्द चेतन मन का या अर्द चेतन वे अचेतन मन दोन का तो इसका सही उत्तर है D. अर्द चेतन वे अचेतन दोनों मन का अध्यन प्रक्षिपी विद्यों द्वारा किया जाता है 21. निंग में से प्रक्षिपी विद्या हैं TAT, CAT, इंक ब्लॉट टेस्ट या all of these इसका सही उत्तर है D, all of these TAT, CAT और इंक ब्लॉट टेस्ट इसको अमशाहित अबब परिक्षन या रोशार परिक्षन के नाम से भी जानते हैं तीनों प्रक्षिपी विद्या है 22. आयुर्वेद शास्त के नुच्छा व्यक्ति के प्रकार है A. पित प्रदान, B. वायू प्रदान, C. कौप प्रदान या D. उप्युक सभी इसका सही उत्तर है D, उप्युक सभी आयुर्वेद ने तीन प्रकार बताये हैं व्यक्तितु के प्रदान, भायू प्रदान और कप प्रदान इसलिए सही उत्तर है D Q23. व्यक्तितु इतिहास विज्दी किस ने दी? टिचनर, टाइड मेन, वूंट या वुडबर्थ इसका सही उत्तर है B, टाइड मेन ने 24. समाज मिन्ति विदी, इसको सोशियोग्राम भी कहते हैं कि प्रतिपादक कौन है शेल्डन, क्रैस्मर, फ्रायर्ट या जे अल मॉरेनो इसका सही उत्तर है D, जे अल मॉरेनो 25. प्रक्षेपन शब्द का सरप्रतम प्रियोग किस ने किया? प्रायर्ट, यूंग, थॉनड़क और वुडवर्ड इसका सही उत्तर है A, प्रायर्ट ने सरप्रतम प्रक्षेपन शब्द का प्रियोग किया था और उसने प्रक्षेपन के लिए कुछ विद्यों का निर्मान भी किया था जिससे कि हम एचेतन और अर्जचेतन मन का पता लगा सके 26. व्यक्तित्व मापन के लिए निम्ने से कौन सा व्यक्तिनिस्ट परिक्षन है रोशार्थ परिक्षन, शब्द साचार्य परिक्षन, जीवन कथा विदी या वाक्य पुरुती परिक्षन इसका सही उत्तर है C. जीवन कथा विदी, लाइफ एस्ट्री मेथड, व्यक्तिनिस्ट विदी है जिसमें व्यक्ति को खुद की बायोग्राफी लिखने के लिए या उसके बारे में बताने कहा जाता है 27. रेटिंग स्केल परिक्षन विदी है आतनिष्ट विदी, वस्तुनिष्ट विदी, समाजमिती विदी या इनमें से को ही नहीं इसका सही उत्तर है B. वस्तुनिष्ट विदी 28. चित्र दिखाकर व्यक्ति के अचेतन मन का पता किस विदी में लगाते है प्रसंगात्मक बोथ परिक्षन, चित्र अपूर्ति परिक्षन, बाल प्रसंगात्मक बोथ परिक्षन या D. A. V. C. दौनों में हम चित्र दिखाकर अचेतन मन का पता लगाते हैं इसलिए सही उत्तर D. Q29. व्यक्तित का मनो विश्लेशन आत्मक सिद्दान्त किस ने दिया? Sigmund Friart, Russo, Albert Bandura और Gilford. इसका सही उत्तर A. Sigmund Friart ने व्यक्तित का मनो विश्लेशन सिद्दान्त दिया था जिसमें तीन प् 30. व्यक्तित का प्रासंगिक अंतरबोद परिक्षन किस ने दिया? Cattle, Alport, Morgan Vemuray और MacDougal. इसका सही उत्तर A. C. Morgan Vemuray ने प्रासंगिक अंतरबोद परिक्षन जिसको TAT के नाम से भी जानते हैं का निर्मान किया था. प्रासंगिक अंतरबोद परिक्षन में कुल कितने कार्ड प्रिक्षन किये जाते हैं? A. 10, B. 20, C. 30, D. 40. इसका सही उत्तर है C. 30. TAT टेस्ट में 30 ऐसे कार्ड होते हैं जिन पर चित्र बने होते हैं और एक साधा कार्ड होता है जिस पर कोई चित्र नहीं बनना होता. इसलि साधो ना ठीक है है next question TAT किस आयू के बालकों के लिए प्रयूक्त होता है? 10 वर्ष से अधिक, 12 वर्ष से अधिक, 14 वर्ष बाल संप्रत्य बोद परिक्षन किस आयू वर्ग के लिए होता है? A. 3-10, 11 यार, B. 2-12 यार, C. 7-11 यार, D. 6-12 यार. इसका सही उत्तर है A. 3-10 यार, 3-11 यार, क्योंकि कई चगे आपके 10 यार तक दे रखा है, कई 11, तो आपके ऑप्षन में दौनों में से अगर 10 या 11 जो भी आता है, वोट सही है. 34 Q. रोशार्ट परिक्षन किस ने दिया? A. हर्मन रोशार, B. आलपोर्ट, C. टैंडलर, B. मार्गन वैमुरे, इसका सही उत्तर है, A. हर्मन रोशार्ट ने रोशार्ट परिक्षन का निर्मान किया था. Q. 35. शाई धब्बा परिक्षन में काड किस रंग के होते हैं? A. पांच लाल, तीन सपेद, दो काले, B. पांच काले, दो काले और लाल, और तीन दिवन रंग के, C. तीन भूरे, दो काले, चार लाल, एक सपेद. इसका सही उत्तर है, B. शाई धब्बा परिक्षन, जिसको हम रोशार्ट परिक्षन के नाम से भी चालते हैं, इसमें पांच काले, दो काले लाल, और तीन विवन रंग के काड होते हैं. इस प्रकार ये आपकी व्यक्तितों से सम्बंदित इंप्पॉर्टेंट कुश्चन थे, आप इनको ध्यान पूर्वक पढ़िए, और अगर कोई प्राब्लम है, तो वो आके बिसकस के जाएं. धन्युक्तुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुत